अगले चार से बारह घंटे तक 24 जिलों में जमकर बरसेंगे बादल, मौसम विभाग का अलर्ट जारी। झारखंड प्रदेश में धूप के कड़क तेवर हो रहे हैं। कई जिलों में सुबह 11 बजे ही पारा 40 के पार पहुंच गया था, लेकिन दिन के तीन बजते ही बादलों ने डेरा डाल रखा है। हालांकि दो दिनों से मौसम शुष्क होने के साथ ही गर्म हवाओं के थपेड़ों के कारण गर्मी बढ़ गई है। सड़कों पर दोपहर में सन्नाटा पसरा रहा। लोग कूलर, पंखे और एसी की ठंडक में घरों में दुबके रहे। शुक्रवार के मुकाबले रविवार को तापमान में एक डिग्री का इजाफा हुआ है। शनिवार को गर्म हवाएं चलीं। दो दिन बाद राहत की उम्मीद है। पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय। मई माह में शहर में आमतौर पर लू की स्थिति बनती है, लेकिन इस साल अब तक एक बार भी लू की स्थिति नहीं बनी। पिछले साल अप्रैल में दो दिन और मई में चार दिन लू की स्थिति रही थी और मई माह में अधिकतम दिन पारा सामान्य से दो से तीन डिग्री अधिक बने थे, लेकिन इस बार स्थिति अलग है। मौसम विभाग का कहना है कि इस समय पूर्वी बिहार से छग तक एक द्रोणिका बनी हुई है। मौसम शुष्क है, इसलिए एक दो दिन तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है। तेईस मई से एक पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय होने की संभावना है। इसके कारण फिर बादल, हल्की बौछारों की स्थिति बन सकती है। इन जिलों में हो सकती है बारिश। मौसम विभाग का कहना है कि दो सिस्टम सक्रिय होने की वजह से कुछ इलाके में हल्की बारिश देखने को मिल सकती है। तेईस मई तक कई जिलों में बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई। जिन क्षेत्रों में बारिश की चेतावनी जारी की गई है, उसमें अशोकनगर, शिवपुरी, ग्वालियर, दतिया, भिंड, मुरैना, सिंगरौली, सीधी, रीवा, सतना, जबलपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, सिवनी, छतरपुर और टीकमगढ़ में बारिश का पूर्वानुमान जताया गया है। बाईस माइनस तेईस मई को एक सक्रिय होगा, जो 28 मई तक सक्रिय रह सकता है। ऐसे में कई क्षेत्रों में हल्की बारिश और बादल छाए रहेंगे। नौतपा में भी बारिश का पूर्वानुमान जारी किया गया है। वहीं 24 मई को एक विक्षोभ उत्तर भारत में सक्रिय होगा, जिसका असर मध्य प्रदेश के मौसम पर पड़ेगा। कई क्षेत्रों में बारिश का पूर्वानुमान जताया गया है। आंधी के साथ बारिश का अनुमान। मौसम विभाग ने सोमवार से 26 मई तक प्रदेश में तेज आंधी और गरज चमक के साथ बारिश का अनुमान लगाया है। इस दौरान हवा की रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा हो सकती है। रविवार को प्रदेश के दक्षिणी हिस्से में ग्रीष्म लहर का प्रकोप बना रहेगा। चक्रवातीय दबाव का नतीजा है। मौसम में ये बदलाव पूर्वी उत्तर प्रदेश के साथ बिहार, तेलंगाना के ऊपर केंद्रित चक्रवातीय दबाव का नतीजा होगा। साथ उत्तर पश्चिम भारत में 23 मई को विकसित हो रहा पश्चिमी विक्षोभ भी राज्य के मौसम पर अपना असर दिखाएगा। फिलहाल प्रदेश के विभिन्न अंचलों में ग्रीष्म लहर का प्रकोप जारी है।